तो इस मूवी की कहानी शुरू होती है फ्रेडी नाम का एक यूट्यूबर से, जो कि अपने फैंस के डिमांड्स पर अपना चैलेंज पूरा करता था और वो इस वजह से बहुत ही पॉपुलर था। लेकिन अपनी एक गलती की वजह से उसका फैन नाराज हो गया था और अब उसकी पॉपुलैरिटी कम होने लगती है। फिर वो अपनी पॉपुलैरिटी वापस पाने के लिए माफी भी मांगते हैं और कई सारे मजेदार वीडियो भी बनाते हैं, लेकिन उसका फैंस उस पर अभी भी नाराज थे और इस तरह उसकी चैनल बंद होने की कगार पे चली आई थी। इसके बाद थोड़ा दिमाग लगाने पर एक ड्रिंक्स कंपनी का sponsorship लेता है और इसी के साथ वो एक चैलेंज भी एक्सेप्ट कर लेता है। और चैलेंज ये था कि उसको एक दिन के लिए एक डेथ मैनर नाम की जगह पर रहना पड़ेगा। साल 1800 में एक आदमी ने अपने बेटी के लिए वो घर बनाया था, पर एक दिन उसका बेटी वहाँ पर सुसाइड कर लिया था और इसके बाद उस घर में जो भी गया वो कभी जिंदा वापस नहीं आया है। अब ये चैलेंज फ्रेडी एक्सेप्ट कर लेता है और अगर वो हार गया और वो sponsorship के सारे पैसे वापस कर देगा। और अब उस हाउस में जाने के लिए फ्रेडी अपने बचाव के लिए कुछ चीज खरीद लेता है। फिर रात में फ्रेडी उस हाउस को ढूंढ लेता है और इसी के साथ वो लाइव स्ट्रीम भी कर रहा था। और अब डर के मारे वो भाग ना जाए इसलिए वो अपने कार का इंजन का कुछ नाट फेंक देता है और इसी के साथ वो घर के बाहर कुछ कैमरा भी लगा देता है। फिर वो घर के अंदर घुस के डोर को लॉक करके उस चाबी को फ्लोर के नीचे फेंक देता है। और इधर लाइव स्ट्रीम पर फ्रेडी के फैंस उसका मजाक उड़ा रहे थे। फिर वो एक एक करके सारे रूम को लाइव स्ट्रीम में दिखा रहा था और साथ ही में वो स्टोरीज भी बताता है कि कौन से रूम में क्या हुआ था। इसके बाद वो और एक जगह पर कैमरा लगा के सीढ़ियों से ऊपर जाता है जहाँ पर वो लड़की ने सुसाइड किया था और वहाँ पर जाके भी वो एक कैमरा लगा देता है। फिर वो एक दूसरे रूम में जाता है और उस रूम को वो सेफ रूम कहता है क्योंकि उस रूम में कोई भी वांटेड एक्टिविटी अभी तक नहीं हुई है। अब उस रूम में एक अलमारी भी थी और फैंस के कहने पर वो उस अलमारी को खोलता है और वहाँ पर एक सिंपल सा सिंबल था। फिर फ्रेडी उसी रूम पर अपना लैपटॉप खोलता है ताकि वो सभी कैमरे का व्यू देख पाए। अब इतने में वो उस लड़की की कहानी बोलना शुरू करता है। वो लड़की जॉन नाम का एक लड़के से प्यार करती थी और वो दोनों एक साथ बॉस्टन सिटी जाने वाले थे और उससे पहले ही जॉन की मौत हो गई थी और जॉन के मरने के बाद वो सुसाइड कर ली थी। और अब लोगों के मुताबिक वो लड़की सभी को मार के उन लोगों का सोल कलेक्ट करती है क्योंकि उसे जो फैमिली नहीं मिली है वो उसे बना पाए। और अब इसका मतलब कि इस घर में मरे हुए सभी लोगों की आत्मा इस घर में ही फंसी हुई है। और अब स्टोरी बोलते बोलते उसका व्यूअर्स बोर हो गए थे और इसलिए फ्रेडी अपने व्यूअर्स को एंटरटेन करने के लिए उस लड़की की आत्मा को बुलाने लगता है और बुलाते बुलाते उसको एक आवाज सुनाई देता है। अब चेक करने के लिए वो उस लैपटॉप वाले रूम में जाता है जहाँ पर वो लैपटॉप रखा था। फिर वो देखता है कि कॉरिडोर में कुछ घूम रहा है और अब उसके फैंस वहाँ पर जाके उसको चेक करने के लिए बोलता है। अब बाहर आते ही उसको एक आवाज सुनाई देता है तो वो डर के मारे उस सेफ रूम में आके डोर को लॉक कर देता है और इसी चक्कर में वो उस रूम में रहे सिंबल को तोड़ देता है। अब हो सकता है कि वो सिंबल कोई पवित्र सिंबल हो। इसके बाद वहाँ पर एक लड़की आता है जिसका नाम लिंजा था और वो खुद को फ्रेडी की फैन बताती है, लेकिन पता नहीं कि कैसे वो फ्रेडी की लोकेशन ढूंढ लिया था और वो फ्रेडी के साथ इस चैलेंज को पूरा करना चाहती थी। अब फ्रेडी लिंजी को अपने साथ नहीं रखना चाहता था, लेकिन ऑडियंस के कहने पर वो लिंजी को अपने साथ रख लेता है। अब फ्रेडी लिंजी के बॉडी पर एक कैमरा फिट कर देता है ताकि लिंजी की तरफ से भी सब कुछ रिकॉर्ड हो पाए। फिर वो दोनों कॉरिडोर होके एक बेडरूम में जाता है। अब वहाँ पर जाके उन दोनों को कुछ सीक्रेट दरवाजा जैसे दिखता है और वहाँ पर कुछ चिड़िया थी जो कि बेसमेंट की तरफ जा रही थी और उसी रूम में ही उन दोनों को उस लड़की की लिखी हुई डायरी मिलती है। अब ऑडियंस के कहने पर वो दोनों उस लड़की को बुलाने लगती है और अचानक से उन दोनों को एक अजीब आवाज सुनाई देता है। अब फ्रेडी डर रहा था और लिंजी अपने आंखें नहीं खोल रहा था और लिंजी के कैमरा में भी फ्रेडी को कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा था और लिंजी को ढूंढने के लिए फ्रेडी को सेफ रूम से बाहर आना पड़ता है और अचानक से लिंजी फ्रेडी के सामने आके उसको डरा देता है। अब इस वजह से फ्रेडी बहुत ही गुस्सा हो जाता है और वो लिंजी को बहुत ही बुरा भला कहता है और तभी लिंजी फ्रेडी के गले पर बाइट करता है और अपनी जान बचाने के लिए फ्रेडी एक लकड़ी के टुकड़े से लिंजी पर हमला कर देता है। अब इससे लिंजी वहीं पर ही गिर जाती है। इसके बाद फ्रेडी सेफ रूम में आता है और अपने व्यूअर्स से पुलिस को कॉल करने के लिए कहता है और अब उसे लग रहा था कि उसने लिंजी को मार डाला है, इसलिए वो कॉरिडोर पर जाता है और वहाँ पे जाके देखता है कि लिंजी वहाँ पर नहीं है और वहाँ पर सिर्फ खून ही पड़ा हुआ है। अब पास के एक रूम पर उसको किसी का होने का एहसास हो रहा था। अब इसलिए फ्रेडी डर के मारे सेफ रूम में वापस आ जाता है। अब रूम में आने के बाद वो लैपटॉप को चेक करता है और देखता है कि उस कॉरिडोर में सुसाइड करने वाली लड़की की बॉडी लटकी हुई है और अब इस वजह से वो अब घर के बाहर नहीं जा सकता था और उसे ऐसा लग रहा था कि आज वो इसी हॉन्टेड हाउस पर ही मर जाएगा। इसके बाद उसको एक व्यूअर से पता चलता है कि इस सिंबल से आत्मा से प्रोटेक्ट मिल सकता है, तो इसलिए उस रूम को सेफ कहा जाता है। लेकिन उस सिंबल को फ्रेडी ने गलती से तोड़ दिया था। अब ये जानने के बाद फ्रेडी को खुद के ऊपर गुस्सा होता है। इसके बाद वो कॉरिडोर से बाहर जाने के लिए कोशिश करता है और तभी आके वो गर्ल उसको पकड़ लेती है और डर के मारे वो बेहोश हो जाता है। फिर वो लड़की फ्रेडी के नाक में उंगली करके उसको जगा देता है और फ्रेडी होश में आके उस लड़की को धक्का मार देता है। फिर वो अपने नाक से उस लड़की का नाखून निकालता है। फिर जैसे तैसे वो मेन डोर तक आ जाता है, लेकिन उस डोर का चाबी वो फेंक दिया था और वो उस चाबी को ढूंढने लगता है, लेकिन उस चाबी की वजह उसे उस लड़की की एक बॉक्स की चाबी मिलता है। जब फ्रेडी उस बॉक्स को खोलता है तो उस बॉक्स में सुसाइड करने वाले लड़की की फोटो थी और उस फोटो से हमें पता चलता है कि वो गर्ल लिंजी ही थी और उस बॉक्स में फ्रेडी को उस लड़की की कटी हुई उंगली मिलती है। फ्रेडी को वहाँ पर एक रस्सी भी मिलता है। फिर व्यूअर्स के कहने पर फ्रेडी ऊपर जाता है ताकि रस्सियों की मदद से वो विंडो से निकल पाए। अब जाते समय फ्रेडी को वहाँ पर मरे हुए कुछ लोगों की आत्मा डराने लगता है। फिर डर के मारे वो सेफ रूम पर वापस आ जाता है। इसके बाद फ्रेडी को पैरानॉर्मल एक्सपर्ट से ये पता चलता है कि ओइजा बोर्ड गेम खेलकर वो उस आत्मा को उसकी सोल को देने की वादा किया है और अब इस वजह से वो आत्मा उसे नहीं छोड़ने वाली थी। और तभी वहाँ पर वो लड़की आके उसको डरा देती है और फ्रेडी भाग के पास के विंडो से घर के बाहर जंप लगा देता है। अब इस वजह से उसके पैर पर चोट लग जाता है और वो ठीक से चल भी नहीं पाता है। इसके बाद फ्रेडी कार का जो नट फेंक दिया था उसे ढूँढने लगता है और उसे मिल भी जाता है, लेकिन वहाँ पर एक आत्मा को देखकर फ्रेडी वहाँ से भाग जाता है। अब कुछ दूर जाने के बाद उसे एक पुलिस वाला दिखता है जिसे देख के वो बहुत ही खुश हो गया था। फिर उसे पता चलता है कि वो एक गोस्ट है और वो उसे एक लात मार के वहाँ से भाग जाता है। फिर कैसे भी करके वो कार में आके बैठ जाता है। अब वहाँ पर एक ऑडियंस उसको एडवाइस देती है कि उसे अपना प्रोटेक्शन बढ़ाना होगा ताकि वो जिंदा बच जाए, लेकिन इसके लिए उसको उस लड़की की बॉडी की एक पार्ट चाहिए होगी। और इतने में ही वो पुलिस वाला गोस्ट उस पर हमला कर देता है और फ्रेडी एक टॉय गन से पुलिस को मारता है। अब इतने में उसका टैबलेट टूट चुका था और वो अपने उस ऑडियंस के साथ बात भी नहीं कर पा रहा था और अब वो रास्ता भटक जाता है और रोने लगता है। लेकिन तभी उसे उस लड़की की डायरी के बारे में याद आता है और उस डायरी में बहुत सारे पोएम लिखी हुई थी, जिसमें एक पेज में लिखा हुआ था कि कोई एक परफेक्ट इंसान ही उस पोएम को पढ़ के उसकी आत्मा को मुक्ति दिला सकती है। फिर फ्रेडी एक रिचुअल करके उस लड़की के आत्मा को मुक्ति दिलाने के बारे में सोचता है, क्योंकि मुक्ति दिलाने पर ही वो उस आत्मा से बच पाएगा। इसके बाद फ्रेडी घर के अंदर जाता है और सेफ रूम में जाके अपने लैपटॉप में देखता है कि वो अभी भी लाइव स्ट्रीम कर रहा है। इसके बाद वो रूम के कुछ दीवारों पर वही प्रोटेक्शन वाला सिंबल बनाता है और एक हथियार लेके वो उस लड़की की आत्मा को बुलाता है, लेकिन वो लड़की की आत्मा उसके सामने नहीं आती है। और तब फ्रेडी खुद ही उस कॉरिडोर में जाता है जहाँ पर बहुत सारे आत्मा उसको दिखता है। अब देखते ही देखते वो उस लड़की के आत्मा को देख के डर जाता है और वो फिर से सेफ रूम में आ जाता है, लेकिन वहाँ पर फ्रेडी पजेस्ड हो जाता है। फिर कुछ समय बाद जब फ्रेडी को होश आता है तो वो एक खून से भरे हुए एक बाथटब में था। अब फ्रेडी बाथटब से निकलने की कोशिश करता है, लेकिन कोई गोस्ट उसे निकलने नहीं दे रहा था। तभी फ्रेडी एक होली वाटर से भरा हुआ इंजेक्शन उस गोस्ट की आंखों में भर देता है। इसके बाद वो गोस्ट वहां से गायब हो जाता है, जिसके बाद ही वो बाथटब से निकल पाता है। फिर अचानक से फ्रेडी को उस लड़की की आत्मा पकड़ लेती है। फिर फ्रेडी एक नाइफ से कैसे भी करके वहां से बच के सेफ रूम की तरफ आ जाता है, लेकिन वहां पर भी वो आत्मा उसको फॉलो कर रही थी। अब फ्रेडी एक चेयर को लेके उस लड़की की सर पे मारता है और वो लड़की वहां पर बेहोश हो जाती है। अब कैसे भी करके फ्रेडी उसको रिचुअल वाले सिंबल की जगह ले आता है, जिसके बाद फ्रेडी डायरी के पोएम्स को पढ़ता है, लेकिन उस गर्ल को कुछ भी नहीं फर्क पड़ता है और वो उठ के फ्रेडी के ऊपर हमला कर देती है। अब फ्रेडी जख्मी होने के कारण वहां से भाग नहीं पाता है और तभी फ्रेडी को उस लड़की की कटी हुई उंगली के बारे में याद आता है, मतलब कि उसे रिचुअल करने के समय अपने उंगलियों को भी काट के देना पड़ेगा ताकि उसकी आत्मा हेल में जा पाए। अब उस लड़की की आत्मा आने से पहले फ्रेडी उस पोएम को पढ़ता है और अपने एक उंगली काट देता है और इस वजह से वो आत्मा हेल में चला जाता है, जिसके बाद फ्रेडी को अब लगता है कि वो बच गया है, लेकिन हेल में उस लड़की की आत्मा गई थी। लेकिन उस आत्मा ने जिन भी लोगों को मारा था उन लोगों की स्पिरिट अभी भी वहीं पर है और अब ये सभी गोस्ट मिलके फ्रेडी को मार डालता है और ये सब चीजें फ्रेडी के लाइव स्ट्रीम पर चल रहा था। और इसी के साथ ये मूवी यहाँ पर एंड होती है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।